महाराज जी सफलता सुंदर चेहरा देखकर प्यार नहीं करती सफलता मैनत लगन वद दड़ इस्ठा सकती की दिवानी होती है तो महाराज जी हम अपनी इस्चा सकती में इस तरह दड़ता लाएं कि हम धर्म महारकों को प्रस्षत कर अपने जीवन को सबल बना सके और मोक्ष हमारे की और बर्ते के बहुत अच्छा वाक आपने कहा है सफलता सुन्दर चेहरा देख करके वरन नहीं करती वो कड़ी महनत दिल इच्छा लगन और दिल इच्छा सक्ती को ही प्यार करती है उसे ही स्विकार करती है तो जिने सफलता को जो चाहते है उन्हें चाहिए कि वो कड़ी महनत करे लगन रखे दिल इच्छा सक्ती रखे तभी सफलता उसको वरेगी अन्य था वो सफलता का लाव नहीं ले सकता हमने जीवन में जितने भी सफलतम लोग हैं उनको देखें उनके जीवन च्रित को परट कर देखे उनके जीवन में कितने शंघर्ष हुए लेकिन उनने जीवन में जो उचाईयां चुई है उसके पीछी की वज़ा क्या है किस तरह से उनने अपनी कड़ी महनत की लगन निष्ठा से जुड़े और दिल इच्छा सक्ती को जगा कर उचाई को छुआ हमें प्रेड़ना मिले तो मैं आप शे कहना चाहता हूँ जो लोग अपने जीवन को सफली भूत बनाना चाहते हैं उन्हें चाहिए कि ऐसे लोगों के जीवन चलित को पढ़े जिन्होंने अपने जीवन को सफलता के सिकर पर पहुंचाया है और उनसे प्रेड़ना ले कि किस तरह जीवन के किस मोड में उन्होंने अपने आपको कैसे संबादा जीवन में आने वाली चुनोतियों का किस तरीके से सामना कि इससे हमें कारी करने का एक अन्हों आएगा तरीका आएगा अपनी इच्छा सकती को जगाने की रखने के लिए हमें कुछ मोटिवेशन चाहिए सिर्फ मोटिवेशन भी अपने आप देना जरूरी है अगर मनुश शफल होना चाहता है तो उसे चाहिए कि हर पर अपनी सफलता को अपने मानस पर अंकित करे एक गोल लिश्चित करे एक टार्गेट फिक्स करे और ये मुझे अचीब करना है बस उसे ही देखे उसे ही सोचे उसे ही सुने उसका ही अनभाव करे और एक ऐसी धुन लग जाए कि फिर इधर उदर कुछ होई नहीं वही मनुश्य सफर हो सकता है और कोई हाँ ठीक है हो गया तो ठीक नए हो तो ठीक ऐसे विक्ति के जीवन में कभी उपलब्दियां नहीं होता